नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, आमतौर पे मैं आप लोगों के लिए हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पे डालता रहता हूँ कि अपने घर को किस तरह से मजबूत बना सके, किस तरह से स्ट्रक्चर को मजबूत कर सके ताकि आपका घर लंबे दिनों तक चले। लेकिन दोस्तों, हमारा घर मजबूत होने के साथ-साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप भी मानते होंगे कि वो अच्छा भी दिखना चाहिए। हम लोगों की यही दिल्ली ख्वाहिश रहती है कि जो हमारा घर हो वो आकर्षक लगे, देखने में बहुत ही अच्छा लगे दोस्तों। और आज का वीडियो कुछ इसी पे आधारित है कि वो हमारे घर की सजावट को किस तरह से बहुत कम पैसे में, ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं है, और यूँ कहें तो उससे भी कम पैसे में ही अपने घर को ज़्यादा अच्छा किस तरह से आप लुक दे सकते हैं, इस पे ये वीडियो होने वाला है दोस्तों। सबसे पहले तो मैं अगर बात कर लूँ कि जो कैंटिलीवर स्लैब होते हैं, जो छज्जा होता है, उसको किस तरह से हम लोग खूबसूरत बना सकते हैं, क्योंकि वो एक घर का अच्छा फ्रंट लुक प्रोवाइड करता है दोस्तों। ये देखिए, ये आप electrical Pipe देख रहे हैं, ये हमारे स्लैब के अंदर चला जाएगा, ये हमारा जो ढलाई होगा ना उसके अंदर चला जाएगा। बाहर से भी बीट वायरिंग अगर कर देते हैं स्लैब के नीचे से तो वो ज़्यादा कुछ अच्छा दिखता नहीं है दोस्तों। और दूसरी बात यह है कि हमारा जहां भी लटक बीम आएगा, जो हमारा बीम आएगा दोस्तों, बीम से अगर हम टर्न करके जो है वो बीट को ले जाते हैं, वो भी बहुत ही गंदा दिखता है दोस्तों। ये देखिए, यहाँ पे जो है वो आपको बीम दिख रहा होगा, आगे में भी बीम दिख रहा होगा। तो यहाँ पे अगर बीट वायरिंग करते हैं तो अच्छा लुक नहीं देगा आपके घर को, बहुत ही ऑर्डिनरी लुक देगा दोस्तों। लेकिन ये अगर मान लीजिए स्लैब से डायरेक्ट जो है वो कोई लाइट लटका हुआ रहेगा, वो देखने में कितना अच्छा लगता है, आप ही सोचिए। तो इसलिए जब भी छज्जा डलवाएं तो ये electrical Pipe का कनेक्शन जो है वो जरूर दिलवाएं। और साथ ही साथ मैं आपको ये सबसे बेस्ट रहता है और इसमें वायरिंग का खर्चा भी आपको दोस्तों बचता है दोस्तों, इसमें वायरिंग का खर्चा बचता है। और ये जो ब्लैक कलर का पॉइंट देख रहे हैं, ये एक पॉइंट है, यहीं पे बल्ब लटका लटकाया जाएगा दोस्तों, यहीं से जो है वो तार वगैरह निकलेगा नीचे। तो ये अपने हिसाब से जिस तरह से आप जो है वो प्लान करते हैं कि आपका घर किस तरह से दिखना चाहिए या फिर कितना लाइट की आपको ज़रूरत है, उस तरह से आप जो है वो ये पॉइंट दिलवा सकते हैं। जहां कहीं भी ज़रूरत हो वहां पे आप पॉइंट जो है वो दिलवा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ का और आप ध्यान देंगे कि ये हमारा जो पाइप है उसमें जो है वो क्लियरेंस देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। अगर क्लियरेंस नहीं देते हैं, 20 एम एम का कम से कम जो है वो नीचे से कवर ब्लॉक डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वरना दोस्तों थोड़ी सी जो है वो दिक्कत हो जाएगी। आपको पाइप जो है वो नीचे से दिखना नहीं चाहिए, प्रॉपर जो है वो कास्टिंग के बीचों बीच जो है वो ये आना चाहिए, तो काफ़ी अच्छा दोस्तों रहता है। और घर ढलवाने से पहले या छज्जा ढलवाने से पहले 20 एम एम का कवर ब्लॉक डलवाना बिल्कुल भी दोस्तों ना भूलें। उम्मीद करते हैं जानकारी आपके काम की होगी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।
कोई मंगल करे।